तो यो, what's up guys, my name is YoYo, your name is Yoz तो आज हम ना कोई वीडियो बनाने वाले हैं, ना कोई गेम खेलने वाले हैं आज हम बनाएंगे वीडियो हैश्टेग ड्रीम बोई की स्टोरी पे आज स्मार्टी भाई अगर आप वीडियो देख रहे हो, प्लीज ना प्रमोट कर दो चैनल को आज मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ तो guys, पहला ही disclaimer दे देता हूँ कि आप, this is a fictional story, यह कुछी को भी offend नहीं होना यह स्टोरी से किसी के खिलाफ, किसी का मज़ा खुदाने के लिए नहीं बनाया है, तो let's get started तो एक world था, जिसका नाम था Himlands उस world का owner का नाम, यह स्मार्टी पाय था उसके तीन नौकर थे, एक का नाम Dream Boy, दूसरे का नाम Ezio, और तीसरे का नाम फलाना जी था वो लोग स्मार्टी पाय से बहुत लोयल थे, और स्मार्टी पाय उन लोगों को हर दिन का एक डाइमंड देता था और उसके बदले वो उन लोगों से उन लोगों से पूरा world साफ करवाता था और नई नई बिल्ड एंड फर्माइशे करता था पर एक दिन ड्रीमबर ने एजियो को बोला स्मार्टी हमें हमसे पूरा world का काम कराता है और बस एक ही डाइमंड देता है चलो उससे सेलरी बढ़ाने को बढ़ाने के लिए कहते हैं को कहते हैं तो वो लोग स्मार्टी के पास गए एंड सेलरी बढ़ाने का सालरी बढ़ाने के लिए बोला तो स्मार्टी ने बोला तुम लोगों को काम करना है तो करो एक डाइमंड में नई तो दफा हो जाओ यहां से और वो उनको मार के भगा देता है तो ड्रीम बोई और एज्जियो को बहुत गुसा आ जाता है और फिर वो उनको फलाना जी मिलता है और वो बोला बोलता है कि हम उसे मार के ही रहेंगे और बदला भी लेंगे और अपने तो हिमलेंड का सीजन 3 तो देखा ही होगा तो यह थी ड्रीम बोई की स्टोरी एंड स्मार्टी भाई अगर आप ये वीडियो देख रहे हो वीडियो को लास तक देख रहे हो तो प्लीज सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर कर देना एंड बस मार्टी भाई ही नहीं आप लोग को भी लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना है बाई बाई और ये थी ड्रीम बोई की स्टोरी प्लीज गाई सपोर्ट करना एंड गाईज इसके बाद माटी भाई जिस के ऊपर स्चोरी बनाने बोलेंगे मैं उसके भी बनाऊंगा तब तक के लिए बाई बाई गाईज